सेयद मजीद, सेयद रसीद सहाथ, जो एक पावर लूम महदूरी से अपनी जिन्दगी शुरू किये, कुछ वक्फे तक हम्मानी भी किये, और अभी फिलान पावर लूम महदूरी के साथ साथ, थोड़ा सा पलाट के तालुक से भी, टेट ब्रोकर के इसाब से थोड़ा काम क है, वहां से अफिद कुरान हुआ है, यह बच्ची लाइबा बिंद सेयर मजीद सहबा, यह भी नेड में 670 मारका फ्लाई थी, उसके बाद अभी उसका भाव साथ हीरे कॉलेज में, दूलिये में, MBBS में उसका इक विसन हुआ है, इस खुशी के मौके पर हम अहबाब चाहत की और इसके वालदें के वसला अफजा ही हो जाए, इस मकसद के तहर आप लोगों को मदू किया गया, मैं खुशी बच्ची बच्ची बहुत बड़ी बात है, हम इनको मुबारक बात देते हैं, और इनकी खुशी में हम भी सामिल होने के लिए इनके घर पर आए हैं, ताके जो एक छोटा मुटा घराना जो है, पाउर लूम से इनके वालिद जो है पाउर लूम चलाते थे, आज जो है वो बच्ची को इतनी दूर तक पढ़ाए है, ये हमारे लिए, हमारे शहर के लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि फिरी सीट पे आज एडमिशन होना बहुत नामुमकिन है, आज कट ओफ जो है, बहुत ज़्यादा चला गया है, थाड़े 600-700 कट ओफ चला गया है, तो मेरा बच्ची को एक मशुरा ही है, कि अगर मेशन होआ है तो अच्छी बात है, वो आजी से पीजी की ताहरी करे, और ये पेशा जो है एक हिपनत का पेशा है, ज इतनी उससे इस पेशन्ट के पीछे मेहनत किये, उसको एक कल्वी सुकून मिलेगा, और उपू सुझे कि ने बहुत अच्छी फीड़े में आई हूँ, और जो है तो मैं हमारे जो कली का हज़रा आते हैं, दोस्त आहबाब की जानिक से जो है तो बच्ची को बहुत-बहुत थैं मुभाराकबाद जेता हूँ और आइजदा के लिए जो इन एक फ्वाई शार चेशक बिसमिल्ला रख्मान रखीम सबसे पहले तो मैं अल्लाफ पाप का शुक राधा करता हूँ कि जिसने हमारी मेहनत को ताम्याभी अता फर्माई कि हमारी बच्ची को जो है तो MBBS में Facet shepherd दाफला नसीब परमाया इसमें मेहनत जो है तो सब सी ज्यादा हमारी बच्ची की रही है उसका हुसला था ज muri और वो पढ़ी और काम्याब है और वाकि जो है तो उसकी वालदा की बहुत मेहनत है वो एक शुकर में लगी रहती थी कैसे मेरी बच्ची जल्दी से जल्द पढ़ करके बड़ी डॉक्टर बने और सिर्ट जो है तो मेरी वालदा है और बागी तमाम मेरे रिष्टेदार, दोस्त और हिबाब सब ने जो है तो मिल करके हमारे लिए दूआ की, मेहनत की, कोशिस की तो अल्लापाक ने आज इसका हमको फ़ल दिया मैं तमाम लोगों का बे इंतहा मश्कूर हूँ सुक्रो गुदार हूँ और मेरी गुदारिश यही है कि अगर होसला मजबूत हो तो किसी भी काम में किसी भी नेक काम में जो है तो कोई रुकावड पैदा नहीं हो बस हमको हिम्मत नहीं हरनी चाहिए और अपने मफसद को नजर में रखकर पाम्याबी की तरफ गामधन रहना चाहिए